फिल्म आदिपुरुष के राइटर Manoj Muntashir Shukla को Mumbai में पुलिस सुरक्षा लेनी पड़ी है। क्यों? क्योंकि करणी सेना ही नहीं, कई संगठनों ने उनके खिलाफ हिंसा की धमकी दी है।
न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल के लब आज़ाद हैं तेरे।
आपकी स्क्रीन पर करणी सेना की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें करणी सेना के एक व्यक्ति जो है उनसे जुड़े जो एक व्यक्ति हैं वो ये कह रहे हैं कि हमें राइटर डायरेक्टर जहां मिल जाएंगे हम उनकी पिटाई कर देंगे। मैं आज आपको कुछ चीजें याद दिलाना चाहता हूं दोस्तों। ये वही Manoj Muntashir Shukla है जिसका अचानक हृदय परिवर्तन होता है, क्योंकि आज से दो साल पहले यही Manoj Muntashir Shukla धर्मनिरपेक्षता की बातें किया करता था, भारत को जोड़ने की बातें किया करता था। यह तक कहता था कि भाई अकबर की सेना में भी मुस्लिम जनरल थे और राणा प्रताप की सेना में भी हिंदू जनरल थे। मगर फिर से यह बात समझ आई कि मौजूदा भारत में अगर तरक्की करनी है तो नफरत की खेती बहुत जरूरी हो जाती है। इसने उस वक्त तमाम हदें पार कर दी थी जब इसने हमारे महान स्वतंत्रता सेनानी चंद्रशेखर आजाद की पहचान महज तिवारी तक सीमित रख दी थी, महज तिवारी तक दोस्तों। जबकि आप जानते हैं कि चंद्रशेखर आजाद की पहचान उससे कहीं ऊंची है। वो एक स्वतंत्रता सेनानी थे, वो एक शहीद थे, मगर इस व्यक्ति ने राजनीति के चलते उनकी पहचान को सिर्फ तिवारी तक सीमित रख दी थी। और फिर यह भारतीय जनता पार्टी और नफरती प्रचार तंत्र का कहीं ना कहीं एक हथियार, एक मोहरा बन गया। आए दिन बेवजह उन मुद्दों की चर्चा करना जिसकी कोई प्रासंगिकता नहीं है, मुगलों को बेवजह गाली देना, वो मुगल जो मरखब गए उनकी बात करना, बेवजह इस तरह की तान देना और बार बार देना। याद कीजिए शाहरुख खान की जब पठान रिलीज हुई थी तब भी इसने पठान के खिलाफ कहा था और उसे कहीं ना कहीं हिंदू धर्म के अपमान के साथ जोड़ दिया था। वो गाना था ना पठान का, बेशर्म रंग, उसको लेकर जो विवाद हुआ था उसमें कहीं ना कहीं नफरती प्रचार तंत्र के साथ ये व्यक्ति था। आज वही नफरती प्रचार तंत्र इसके खून का प्यासा हो गया, जिसकी वजह से इसे पुलिस की सुरक्षा लेनी पड़ी है। मगर हां, इसके अंदर अहंकार अभी भी भरा हुआ है दोस्तों। क्यों? क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ फोटो खिंचवाता है। यही वजह है कि कह रहा है कि मैं माफी नहीं मांगूंगा। यह कह रहा है मैं माफी नहीं मांगूंगा, मैं एक्शन लूंगा। मगर Ayodhya के संत इससे नाराज हैं। वो कह रहे हैं अहंकार छोड़ो और सही तरीके से अपने अपराध को स्वीकार करना सीखो।
आज इस मुद्दे का सबक क्या है मैं आपको बतलाना चाहता हूं दोस्तों। Adipurush को भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं का आशीर्वाद था। आपके स्क्रीन्स पर देश के सूचना और प्रसारण मंत्री Anurag Thakur, Anurag Thakur यहां कह रहे हैं कि भाई कोई भी फिल्म अगर धर्म का अपमान करेगी तो उसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हालांकि Manoj Muntashir Shukla या फिर om raut की टीम ने वो पांच या छह डायलॉग्स जो हैं वो हटाने का मन बना लिया है, मगर आलोचना करने से ये भी डर रहे हैं, कतरा रहे हैं। क्यों? क्योंकि Manoj Muntashir Shukla इस वक्त भारतीय जनता पार्टी के प्रचार तंत्र का हिस्सा है। याद कीजिए जब फिल्म रिलीज हुई थी तो बाकायदा यह बैनर जारी हुआ था जिसमें मुख्यमंत्री आदित्यनाथ, नरोत्तम मिश्रा, शिवराज सिंह चौहान, मनोहर लाल खट्टर, हिमंत बिस्व शर्मा, भारतीय जनता पार्टी के तमाम मंत्रियों का धन्यवाद किया गया था। भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीद नहीं की थी कि इस कदर Adipurush के खिलाफ जो है प्रदर्शन होंगे और प्रदर्शन करने वाले भी वो संगठन जो कि भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी संगठन माने जाते हैं, मसलन हिंदू सेना, बजरंग दल, ये तमाम संगठन जो हैं आज की तारीख में Adipurush के खिलाफ जो हैं प्रदर्शन कर रहे हैं और एक तरह से Manoj Muntashir Shukla और om raut के खिलाफ जो हैं बयानात दे रहे हैं। इसका अर्थ क्या हुआ दोस्तों? इसका अर्थ यह हुआ कि जब आप नफरती सोच का साथ देंगे तो कभी ना कभी वो चीजें आपको आकर डसेंगी। गीता में कहा भी गया ना कि जैसे कर्म करेगा वैसे फल देगा भगवान। यह है गीता का ज्ञान। कर्म का सिद्धांत गीता में लिखा हुआ है और Manoj Muntashir Shukla जैसे लोगों को इस बात को समझना पड़ेगा कि आप एक पॉलिटिकल पार्टी के पक्ष में नफरती प्रचार तो चला सकते हैं, बेवजह मुद्दों को तूल तो दे सकते हैं, एक पॉलिटिकल पार्टी का मोहरा तो बन सकते हैं, मगर जिस आग को आप हवा दे रहे हैं वो आग आपके दामन तक भी पहुंच सकती है। ये इस बात का जीता जागता सबूत है। मैं अपने अन्य शोज में कह चुका हूं दोस्तों कि मैंने अभी Adipurush नहीं देखी है, तो अच्छी है बुरी है मैं उस पर कुछ नहीं कह सकता। हालांकि मैं आपको बता दूं कि फिल्म ट्रेड एनालिस्ट तरण आदर्श के मुताबिक मंडे को, सोमवार को बहुत जबरदस्त गिरावट आई है Adipurush में। फिल्म पत्रकार फरीदून शहरयार कहते हैं कि मंडे को Adipurush में पचहत्तर फीसदी की गिरावट आई है, यानी कि शुरू में, शुरू के तीन दिनों में जो इसने करीब तीन सौ करोड़ की कमाई आई थी, मंडे में जबरदस्त क्रैश आया है, क्योंकि पहले तीन दिन एडवांस बुकिंग में गए थे, मगर मंडे से फिल्म में जबरदस्त क्रैश आया है। कहने का अर्थ यहां पर क्या है दोस्तों कि जब आप लोगों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करके एक फिल्म बनाते हैं, मगर अपने अहंकार के चलते Ramayana की जो मूल भावना है उससे भटक जाते हैं, तो उसका यही परिणाम होता है।
जैसे मैंने कहा, मैंने फिल्म नहीं देखी, मैंने वो पाँच डायलॉग्स दोस्तों Twitter पर देखे हैं क्योंकि उसके क्लिप्स वायरल हो रहे हैं। और सच बताऊँ, वो पाँच डायलॉग्स निहायत ही वाहियात, निहायत ही अश्लील हैं। वो Mumbai में एक शब्द प्रचलित है ना, टपोरी। टपोरी भाषा का इस्तेमाल किया गया है। खासकर हनुमान को जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल करते दिखाया गया है, तो उससे साफ पता चल रहा है कि एक व्यक्ति अपने अहंकार में कुछ भी लिख रहा था, क्योंकि उसे लग रहा था कि मुझे व्यवस्था का समर्थन प्राप्त है, इसलिए मैं किसी भी तरह का खिलवाड़ कर सकता हूँ। Manoj Muntashir Shukla और om raut ने इस फिल्म को लेकर कई वाहियात तर्क दिए। फिल्म की रिलीज होने से पहले यह कहा कि यह पूरी तरह से Ramayana है। फिल्म रिलीज हो गई तो यह कहा कि नहीं, ये सिर्फ Ramayana से प्रेरित है। बाद में जब चारों तरफ से आलोचना हो रही थी तो यही Manoj Muntashir Shukla ये कहने लगा कि भाई मुझे तो एक स्क्रिप्ट दी गई, पटकथा दी गई और मैं उसके हिसाब से डायलॉग्स लिख रहा था, यानी कि मैंने अपने दिमाग का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया। जबकि मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, अगर आप एक लेखक हैं, अगर आपसे कहा जाए कि भाई कुछ संवाद लिखे जाएँ, तो आप सवाल तो करेंगे ना, खासकर तब जबकि Ramayana जैसा संवेदनशील मुद्दा है। मुद्दा यह है दोस्तों कि अहंकार के चलते इन्हें इस बात का आभास भी नहीं था कि Ramayana की मूल भावना पर ये लोग किस तरह से प्रहार कर रहे हैं। इन्हें लग रहा था कि भारतीय जनता पार्टी का पूरा समर्थन हासिल है, इसीलिए हम कुछ भी कर सकते हैं। और वो अहंकार जो है वो कहीं ना कहीं इस फिल्म को ले डूबा। नतीजा आपके सामने है दोस्तों, आप देख सकते हैं कई जगहों पर प्रदर्शन हो रहा है आपकी स्क्रीन्स पर। नेपाल में दोस्तों इस फिल्म पर बैन लगा दिया गया, क्या आप जानते हैं? और न सिर्फ Adipurush पर बैन लगा दिया गया है, बल्कि सभी भारतीय फिल्मों पर बैन लगा दिया गया है। जानते हैं क्यों? क्योंकि फिल्म में बतलाया गया है कि माँ सीता का जन्म भारत में हुआ था। नेपाल का यह कहना है कि इससे आपने कहीं ना कहीं नेपाल का अपमान किया है। अब FilmAdipurush पर तो गाज गिरी ही है, नेपाल ने सभी भारतीय फिल्मों पर बैन लगा दिया है। इस तरह से Adipurush जो है वो अंतर्राष्ट्रीय तौर पर भी या विदेशी जमीन पर भी भारत का नुकसान कर रही है। इसके अलावा भारत में भी इसके खिलाफ कई जगह प्रदर्शन कर रहे हैं, आपकी स्क्रीन पर एक एक करके। ये देखिए, Mumbai में Adipurush का चलता शो रुकवा दिया गया, ये जी न्यूज की खबर है दोस्तों। इसके अलावा बीबीसी न्यूज की खबर, Adipurush के खिलाफ नहीं थम रहा गुस्सा, जम्मू से लेकर Lucknow और इंदौर तक में प्रदर्शन, ये तस्वीरें जो हैं इसकी बानगी हैं। और इस मौके पर अस्सी के दशक में जो टीवी पर Ramayana आई थी, जिसका निर्देशन RamanandSagar ने किया था, उनके बेटे का बयान भी सामने आया है आपकी स्क्रीन पर। दैनिक भास्कर क्या कहता है, Adipurush पर RamanandSagar के बेटे का फूटा गुस्सा, प्रेम सागर बोले भद्दे डायलॉग्स Ramayana का अपमान, क्रिएटिविटी के नाम पर लिमिट क्रॉस की गई है। तो एक तरह से Adipurush की तमाम जगहों पर आलोचना हो रही है, मगर फिल्म के प्रोड्यूसर्स को यह उम्मीद है कि ये जो विवाद चल रहा है उससे फिल्म को मदद मिलेगी। ये जो कंट्रोवर्सी चल रही है, बॉयकॉट करने की अपील जो की जा रही है, उससे मदद मिलेगी। मैं दो बातें स्पष्ट कर दूं। Manoj Muntashir Shukla के खिलाफ जो लोग हिंसा की वकालत कर रहे हैं, मैं उसके खिलाफ हूं। Manoj Muntashir Shukla का गुनाह अगर यह है कि उसने भद्दे फिल्मी डायलॉग्स लिखे हैं, तो मैं आपको ऐसे ढेरों मिसाल दे सकता हूं, ऐसे ढेरों उदाहरण दे सकता हूं जिसमें Manoj Muntashir Shukla ने महज राजनीतिक अवसरवाद के चलते कुछ बयानात दिए हैं। पहले वो कुछ और कहा करता था, आज चूंकि भारतीय जनता पार्टी के प्रचार तंत्र का हिस्सा बनना है, उनका दुलारा बनना है, इसीलिए वो अपनी पुरानी सोच से बदल गया। यानी ये व्यक्ति पूरी तरह से अपॉर्चुनिस्ट है। मगर इसका अर्थ यह नहीं कि उसके खिलाफ हिंसा की वकालत की जाए। नंबर एक। नंबर दो, क्या फिल्म का बॉयकॉट होना चाहिए? अगर एक फिल्म को सेंसर बोर्ड ने पारित कर दिया है, तब उसके खिलाफ हिंसा की बात करना गलत है। हां, अगर आपको कुछ आपत्तिजनक लग रहा है उसके अंदर, तो उसे संबोधित करने की अपने तरीके हैं, और फिल्म प्रोड्यूसर्स ने उन तमाम जो आपत्तिजनक डायलॉग्स हैं उन्हें हटा भी दिया है, जैसा कि वो कह रहे हैं। जैसे मैंने कहा, मैंने फिल्म नहीं देखी तो मैं नहीं जानता उन डायलॉग्स को हटाया गया है या नहीं हटाया गया है। मगर Manoj Muntashir Shukla के खिलाफ हिंसा की वकालत करना सही नहीं है। यह देश एक लोकतंत्र है, उसे लोकतंत्र बने रहने दीजिए। हिंसा की वकालत करना इस लोकतंत्र का अपमान है। बहरहाल दोस्तों, ये विवाद इस वक्त थमने का नाम नहीं ले रहा। ये क्या मोड़ लेगा इस वक्त कहना मुश्किल है, मगर Manoj Muntashir Shukla, om raut जैसे तमाम लोग जिन्हें लगता था कि किसी पॉलिटिकल पार्टी का प्रचार तंत्र का हिस्सा बनके, उसके प्रचार का हथियार बनके अगर वो कुछ भी कर सकते हैं, तो यह घटनाक्रम उनके चेहरे पर एक करारा तमाचा है। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।